नारायन अने कृष्ण नारायन विष्णू अने जे घणा अंश कला आवतार होजे छे एमा भेद छे अभेद छे एकज छे अने क्रिष्ण नो जे चे पूर्ण पुरुशोत्तमर उपता अनुँ प्रतिपादन आपना ग्रंथो माँ छे अन्य ग्रंथो वेद उपनिशद, सम्हिता उपनिशद, ब्रह्मसूत्र, पुराण, पांचरात्र आगम इत्यादी बधामा पणें आपने, वर्णन जुवामडेचे के स्मृति शास्त्र, बीता शास्त्र, बधामा एम वर्णन जुवामडेचे के क्रिष्ण जे चे पुरुशोत्तम जे तो अने अमुक शास्त्रमा जमके नारायन सूप्त छे अने पुरुष सूप्त छे ए शास्त्रमा नारायननु नी परब्रह्मरू पतानु प्रतिपादन करवा माव्यू छे खाल करें आने हमुक अ यवा प्ण्ट वचनो प्रापत थाये छे जाये ककद ₙ माई गदाची परब्रह्म छे अन्ष छे कला अवतार छे आवेश अवतार छे इत्या थे ऐत्यादी शूंछा तो ए संशे नूँ बाहूल्य छे तेथी करीने मनेम थाई छे के आजे आपने एना बरचर्चा करी है अने जो कोई प्रश्ण होए तो आपने लईए अने पछी आपने नेक्स टाइम थी गिरिश भाई ये शास्त्रा आर्थ प्रकरण का उश्य मनें तो शास्त्रा आर्थ प्रकरण लई शेकिये अपने नेक्स टाइम थी जुओ मने घणा वदा हिवा प्रश्ण हावया के नारायन और श्री कृष्ण मां भेध छे के नहीं जो होए तो श्किवो भेध छे न नहो होए तो पच्छे आपने नारायन शब्दनों जक्यम उप्योग नथी करता कृष्ण शब्दनों क्यम नहीं इत्यादी वगरे क्रिष्ण शब्दनी व्याख्या मां प्रभू कुष्ण करे छे अन्य क्रिष्ण शब्दनी व्याख्या जे इतर शास्त्र मां इतर एटले के सोरी आपनाच शास्त्र मां इतले पर संप्रदाई सांप्रदाई ग्रंथो मात्र नहीं पन जे उपनिष्द मां जमके एवा शा तुने जानता पहला लक्षन प्रमाणच अभ्याँ वस्तु कि अधिक नitel दसे खें रशाहित आट. लक्षण प्रमाणाभ्यम वस्तुसिद्धी यह वो नियम छे एटले के पहला तो ए वस्तुने समझवा माटे पहला तो वस्तुने डिफाइन करो जहल के इश्वर छे के नहीं आप्रश्ण नउरह उत्त्तर आप मांते पहला इश्वर ने व्याक्यान विद करो जो हो पहला ऐस्वर डेफिनेशन नहीं आपने जो सुष्पष्ट करिये तो ईश्वर ने प्रूवат करवा वाटेना जे प्रमाणों छे ते आपने प्रूव नहीं करी शेके प्रमान सर केम के आपने खबरत नरती के आपने प्रूव करवानू थेश्यों एटले प्रमान पहला आपने लक्षणですね वस्तूनी definition शों शे यह यह पहला निश्चित कर वीजे पचे येन प्रमान प्रमान एने सिद्ध करवाना प्रमाण आपने शोध्वा जोई है ते वीच री ते कृष्ण शूँ छे तेने समझता कृष्ण ने प्रमाणों के कृष्ण पूर्षोत्तम छे के नथी पूर्षोत्तम इत्यादी वगेरे वगेरे एना प्रमाणों शोधता पहला कृष्ण नी डेफिनेशन एटले के लक्षण शूँ छे कृष्णनों एसेंशल क्वालिटी शूँ छे कृष्णनों ए आपने पहला शास्त्र ना वचनत द्वारा आपने समझे लेखु जए जारे आपने लक्षण समझे लईए कोई पण वस्तू ना पची ए लक्षण आनुसारी जेचे ते प्रमाण सिद्धक चरीने आनों पछी वस्तुनी सिद्धि थाये छे तो आजे आपनी DOWN इसीपलीन चे लक्षिण प्रमेन अभ्यम वस्तु सिद्धि ए प्रमान आपने जैशिओ यह चीह मुख से आधा लग्षण जे स्वरूप लक्षन, लक्षन ना घणा बदा प्रकार छे, स्वरूप कार्य लक्षन, कारण लक्षन, प्रयोजन लक्षन, इत्यादी घणा बदा प्रकार ना लक्षन हो छे, फल लक्षन, तो अहीं आपने ए बदा लक्षन हो नहीं रही, आपने जे स्वरूप लक्षन छ जे एवू लक्षण होवू जोई है कि जे इतर देव मा एप्राप्त न थतु होए एटले कि जे इतर देव जे छे ए असाधारन धर्म होव जोई है एवू कोईक स्वरूप लक्षण जो मड़े तो एना थी एस पुश्चुस पष्ट थाए तो कृष्ण नू जे स्वरूप लक्षण छे एए अपने जोई लहिए शास्त्र ना वर्चन ना अनुसार तो मैं लागे छे कि मैं आप पहला पन प्रोजेक्ट करी हती पन आपने फरिति करीदू अने थोड़ू जूम इनकर्ण करीदू तो कृष्ण नू जे प्रथम लक्षण जे छे गोपालत आपनी उपनिशद मां कृषिर्भू वाचे कहा शब्द हा अनस्य निर्वृत्ति वाचे कहा तयोर आईक्यम परब्रम्म कृष्ण इती उच्चते आ स्वरू प्लक्षण आप्पा माग कृष्ण नू एटले के कृष्ण नू जे यउगी का अर्थ जे शब्द जे छे श्री कृष्ण एमा जे कृष्ण शब्द छे एमा जे व्याकरण ना अनुसार जे आ शब्द जेना थी बनेलो छे माने कृष्ण अने अन, कृष्ण अने न, आब अने जोडवा थी कृष्ण शब्द बने छे तो कृष्ण शब्द जे छे ए भूवाचक शब्द छे एटले के भू जे छे ए धातु छे पाड़ी नीए व्याकरण मा भू शब्द जे छे ए धातु मूल धातु छे भू धातु नो अर्थ छे होवू पाड़ी पाड़ी वस्तु होवे जे होई एने भूत आतु थी ए एनो अर्थ निकड़े छे तो भू एटले के जे होई the one that exists it is not illusion ए मिठ्या नथी ए कोई के आर्टिफिशल फिनोमिना नथी के कोई के बनावी ली दी होई पाड़ी एक्चुली होई the one that really exists एने भू शब्द थी एने कहवाए छे इटले के शब्दों जेमके घणा बदा क्रिया पदों छे जेमके भवती भवन्ती आ बदा शब्दों जे छे ए बदा भू धातु थी वनेला छे भव तो आपन भू धातु थी वनेलो छे तो भू जे छे भू धातु जे छे ए होवा ना आर्थ मां छे के जे वस्तु एक्चुली मां छे ए भू धातु थी ए वरण करवा मां आवे छे तो कृष शब्द छे भू वा चक शब्द छे एं कही रहाँ चे वह है उपनिशत भू बढ़ा करछी कृशीhew भू वा चक्र और शब्द साब्द Все ग Hospешьow निर्वृत्ति बाचे कहा, निर्वृत्ति बाचे कहा, नो अर्थ थाये छे, क्या आनन्द छे, माने निरवधी आनन्द छे, निर्वृत्ति बाचे केटले कोई पन प्रकार नो, माने भगवान नी लीला मा, माने कोईक वस्तु, भगवान जे लीला करेशे, तेमा कोईक प्रयोजन नथी, कोईक खूटी नथी, जतु भगवान ने, तेनी प्राप्ति करवा माटे भगवान लीला करेशे, भगवान जे ते अनायासेन हर्षाद क्रियमाना एवी रितेनी लीला चे स्वानन्द उच्छलन कारने जिलीला थती हो त्यवा प्रकार्नि भगवान नी लीला चे इने जे भी βीला चे त्येवू ज स्वरूप चे घ के अंने आपनो स्वरूप जे चे ए पड़ निरभधी छे पूर्ण छे अने इन्फिनिटी ने डिस्क्राइब करवा माटे निर्वृत्ति वाचक अन शब्द मुख्यों छे इन्फिनिटी जे आनंदनी जे इन्फिनिटी जे एने द्योतन करवा माटे निर्वृत्ति वाचक शब्द जे अन शब्द छे एने प्रयोग कर्यों छे તો કૃષ્શી અને અન એમ બણને ને જોડો તો કૃષ્ણ શબ્દ ની વ્યુથપથી થાય तो कृष्ण शब्द नो हिया लक्षण हिया जे एसेंशल क्वालिटी जे छे एटले के स्वरूप लक्षण जे छे एशू प्राप्त थाये छे के जे निरवधी सच्चिदानन्द छे ते एले के कृष्ण नो जे असाधारन लिंग जे छे आपने शास्त्री भाषा मा कहूँ तो असाधारन धर्म अथो असाधारन लिंग तो असाधारन लिंग छे कृष्ण नो के जे निरवधी सच्चिदानन्द होए आफ फर्स्ट लिंग आफ फर्स्ट लक्षण बीजो लक्षण जे छे ए कहे छे महाप्रुभूना शब्दमा तत्वार्थ दीपनी बंधना अंतरगर्ट शे महाप्रभुजी कहे छे प्रथम तो महाप्रभुजी एम कहे छे सैव परमकाष्ठा पन्नहा जे हुँ ही या हाइलाइटेड वर्जेन माउँ सैव परमकाष्ठा पन्नहा कदा चिद जगद उद्धारार्थम अखंडः पूर्ण एव प्रार्दुर भूत अहा कृष्ण हा इती उच्यते महाप्रभुजी ए श्री कृष्णननी ए डेफिनिशन आपे छे के ए जे छे परमकाष्ठा पन्न जे छे एटले के the excellent the best phenomenon ए परमकाष्ठा पन्न एफ एवु effिनोमिनन के एम नी बधीज शक्तियो अने कोई पना आनदना तिरो धान ना आनन दांश न तिरो धान वगर आनन दांश ना तिरो भाव वगर सर्व शक्तियो newer पूर्ण आनंदनु जे प्राकिट्य जगत माँ थाए माने गोलोक मातो छेज अथवा जे आपी वैकुंठ जेशे अथवा गोलोक इधाम इत्यादी मातो ठाकुजी नू पूर्ण आनंद स्वरूप नो प्राकट्ट छेज पन जारे ये जे पूर्ण आनंद जेशे ए स्वरूप जारे जगत ने उद्धार करवा माते भूतल पर प अधाचे जगत उद्धार आर्थम अने ये पन मने कोईक अंश कला अवतार इत्यादी नहीं पन अखंड हा खंड शह नहीं पन अखंड हा अने पाचे अंश कला आवेश अवतार इत्यादी नहीं वामन निर्सिम्ह निर्केसरी रूप नहीं पन उल्ण एवप्रा दुर्भ वूता हा तो जहारे कोईपण प्रकार ना आवेश अंशकला इत्यादी अवतार नहीं पंड पूर्णा आनन्द रूप जहें अमणोजु प्रकट करें स्री क्रिश्ण तो एंज दिशें ए परप ब्रह्म ज्यारे पूर्णा आनंद जे छे रूप थी अखंड रूप थी ज्यारे जगतने उद्धार करवा माटे भूतल माँ प्रकट थाए तो ए परप ब्रह्म ने कहवाए छे त्यारे त्यारे कृष्ण टो त्यारे आपने जश्यम ने कहिए कहा यां आ ऐसे भूत परप्रह्म की त्यारे अपने सालंगे हई बढ़ा माते ब्रह्म समरूप छे अने माने यतो वाच्व सिवर्तन पे अप्राक पे मनसास आए वो ब्रह्म छे ए जानी नतिश का तो मरे भगवान गो लोक मां के वैखुंट आदी लोक नी अंदर ज जारिस्थित रहे त्यारे माने भगवान जेछे ए निर्गुण भग्तों जेछे तेमने जखाले रिस्पॉंट करता हुए जारे भगवान साधारणी करण करीने तामस भग्त अथवा राजस भग्त अथवा साथ्विकादी भग्त ने माते पन जारे उते प्रकट थाए भूतल मा त्यारे तो असाधनम अपिसाधनम करोती सिद त्यारे तो एने क्रिष्ण कहवाए आयू समझना एटले कदार्चित जगद उद्धार आर्थम एम कहेचे जगद न उद्धार करवा माटे ले के भग्त उद्धार अरका जेवापन भग्त छे पण भगवान जारे भी पुष्टी बतावे के निनी गमे तेवा भग्त तेथी करिने व्रजस्थ जे व्रजभक्तों छे तेमना मध्यमा अपन जे भगवान जे प्रकट थाया तो व्रजभक्तों नी अंदर तो कोई पन माने eligibility हती नहीं के जे परभ्रह्मनों माने साक्षातकार करी शके कारण के जे अन्या प्रतम निशिशयानम अति श्रमेन लोकम विकुंठम अपी उपनेश्यती गोकुलमस्म एविडिते जे व्रजभक्तों छे अन्या प्रतम निशिशयानम एक दिवसमा काम करवा जता थाकी ने आवता रात रेने पछी सुई जता आतो यमनी दिन चरिया अन्या प्रतम निशिशयानम अति श्रमेन चता पन भगवान प्रकट थे गया तो कोईपन अपेक्षाव अगर भगवान जहा है जगत ने उद्धार करव वाते जहारे जगतम प्रादुर्भूत थाए साधारनी करन भक्तना साथे साधारन थाई ने भक्त जेवा बनी अने भक्तना मध्यमा प्रकट थाई जाए त्यारे तो ए कृष्ण कहवाए अखंड पूर्ण एपन ध्यान में राख़ी कि अखंड अने पूर्ण जारे आनंद नो प्राकट्य थाए एज परब्रह्म जे आनंद मयाधिकरणी अंदर जे आनंद शब्द छे अने उपनिशद म माने वाच्य जे परब्रह्म में जारे जगतना उद्धार करवा माटे जारे प्रारदूर भूत थाए भक्तना मध्यमा जारे प्रारदूर भूत थाए भूतलमा जारे प्रारदूर भूत थाए त्यारे तो एने कृष्ण कहवाए आ कंडिशन छे आयो समझना अच्छा कृ कृश्ण शब्देन परम वस्तु उच्चते। duda त्यों किरा लिए अनि पंपरामसाउं्दर्यम्स्वागतम नियाया . स्वगतम परमसंदर्यम प्रकटिकरिश्यामी इती इच्छया प्रार्दुर्भूतम। कृष्ण शब्द थी ए परमकाष्ठापन वस्तुनो अहिया उपदेश कर्यारीक थाई रहो छे। कगया इच्छाना कारणे प्रार्दुर्भूत थाई चे भूतलू पर के हुँ मारा परमसंदर्यने प्रकट करू इवीच्छा श्रीमद व्रंदावनेंदू प्रकटित रसिकानन्द संदोहरूपस फुर्जद्रासादि लीलाम्रत जलदि भराक्रांत सर्वोपिशश्वत तस्याइव अवययाति जो तस्याइव आत्मानु भाव प्रकटन विदयस्याज्यया प्रार्दुरासी भूमव सन्मनुष्या खृति रतिकारोण स्तंप्रपध्य हुताशं तो आपन यहां एज माने स्त्रीभावो गूडः पुष्टी मार्गे तत्वं इत्यादि वज्येचे भगवानने पुताना जे स्वगत जे परमसंदर ये जेचे ए प्रकट करवानी भगवानने इच्छा थाई ए प्रकट करवानी इच्छा जे छे एना कारणे जे परब्रह्म जे छे उतानी सर्वशक्तियों साथे निरवधी सक्चेदानंद रूपताने मेंटेन करीने जारे अखंड पूर्ण जारे प्रादल भूत थाए भूतल उपर त्यारे ए फिनोमिना ने कहवाये छे श्री कृ क्रिष्ट्न हाँ अवे समेज माई आ श्री कृष्ट्ननी माने गोपालतापनी उपनिशद प्रमाने अने भागवत्मा पण हुँ कई दो एटले पची महीं या थोड़े पॉज लवने कोई क्वेश्चन वाज़े भागवत्मा कहें चे एते चा अंशकला पुंसाहा कृष एते चांशकला एते चांशकला पुंसाह किष्णस्तु भगवान स्वयम् एते एटले यह अंश्र आवे ऎशकला इत्यादी जेटला पण वामन इत्यादी जेटला पण अवतार जेछे ए एते शब्द थी इंए समझावा में आविरा चे्टीका ना प्रमाली आश्लोकाइटीका प्रमाली तो एते एटले आ बधा एकले कौण बामन दृषिम्ध Èत्यादी हा बधा जेचे एबधा अंश ikLaवेश आवतार कैं 20 दों श्राकर mache kutमश कला इत यादिछ अवतार चे speed अने पुम्साहा एटले कहियां पुरुष शब्द छे यहां जे पुरुष सूक्त माँ जे पुरुष शब्द चे छे ए पुरुष शब्द पन अहियां पुम्साहा सब्द थी यहां समझाये छे ए बद्धानी बद्धाजे छे, ए बद्धाज माने थी भिन्न, ए बद्धा थी भिन्न कृष्णस्तू, कृष्ण तो स्वयम भगवान छे, स्वयम भगवान एटले के पुरुषोत्तम, परब्रम्म, पुरुषोत्तम, निरवधी सक्चे दानन्द छे, तो अहिई आ कृष्ण तो भगवान स्वयम पण एते चा अन्षे कला कुंसा बीजा बधा अन्षे कला आवतार चे पण कृष्ण तो भगवान स्वयम आनि टीका बधा I think दसेक आचार्य जेशे आपना आचार्याना संप्रदाये थी इतर जे आचार्य जेशे तेमनी पन टीका प्राप्त आएशे बधानू एक मत्य छे त्या क्रिश्नस्तु बगमानस्वन गीता मां जोवँँआ गीता मां केछे स्वतिशास्तर कहेँआ अतोसमी लोके वेदे चा पर्थितहा पूरुशॉुथ railroad फ्लियरली भगवान केछे कम्में पूर्शॉत्त हमछी फ्लियर कट वल्डCE अचार्य केहँआएँआ के अवे तो ख्याल आवीं केश्या बावनाबेन वीडियो बंद करो, तमार वीडिया में बदु देखाया छिए आगण कहे छे, ज्यारे आपने कृष्ण नो जे स्वरूप लक्षन समझी गया इतले कृष्ण नो स्वरूप लक्षन शुँँ कृष्ण भुवाचक हा, शब्द हा, नष्च निरुत्ति भाचक तयो रैक्यम परम्ब ब्रह्म कृष्ण इती उठ्चते आ एक, पची कहे छे, कृष्णस्तु भगवान स्वयम अबीजो स्वरूप लक्षन त्रीजो स्वरूप लक्षन कहे छे, सैव परमकाष्ठापन अखंड पूर्ण प्रादुर्भूत जगद उद्धार आर्थ प्रादुर्भूत था है तो अने चोथो स्वरूप लक्षन कहे छे, के एवो वस्तु, एवो परमवस्तु के वस्तु शब्द योग्य नित्पड आम आ प्रूरुजी ना वर्ड छे, एटले वस्तु शब्द एटले का आज कोई जड वस्तु नहीं हा, आ निरवधी सच्चिदानंद छे, एटले यह अन्यथा नहीं लेतार थे, नो, क्रिश्न शब्देन परम वस्तु उच्य थे, तदेव कोण, तो कहे चे के जेम्णे एवा भावती प्रकट थाया, के बैहुं मारू परम संदर ये जे छे, ए मा प्रकट करू, एवी इच्छाना कारणे जे प्रकट थाये छे, सतक्रिश्न इती उच्चे ते, अने गीता मा कहे चे जे अक्षर थी पन जे अतीत होए, अने अक्षर थी पन जे उत्तम होए, अक्षर थी तो अतीत होए, अक्षर थी पन जे उत्तम होए, अक्षर थी पन अतीत होए, पन अक्षर थी पन अतीत होए, तो ए जे छे, ए अमे पुरुष उत्तम अमे छे, तो आटला बदा स्वरूप लक्षन सिद्ध थाये छे, असाधार सद्धारन लिंग्क जेके कृष्ण ना आ बधा साथारन लिंग्ग जिए आज याँ ज्यां、 तिया कृष्ण समझेँ समझ में आयू कि नी आं बधा लख्षणम जिए एक साथे ॵे तुङ क्रिष्ण gemaakt तो समझझेँ प्रिश्ट्ण तो जे चे कोई काल महने कोई काल जे चे एमाँ थही ने महने कृश्ट्ण थया तो एका असाधरन लक्षण नथी यह मनो यह सारस्वत कल्प माँ जे थया बस एज प्रिश्ट्ण नहीं यह ये वो definition मा प्रूफुजे न थी आपी ये कृष्णे डिन definition जा रे करीत ये नहीं तो यै माप्रूफुजी कहता ही ये कहां जे सारस्वत कल्प मा जे अवतार प्रकट थएक कृष्ण पड़े असाधारन लिंग नथी, हाँ, सारस्वत कल्पमा पण थैया क्रिश्ण, for sure, पड़े काई असाधारन लिंग नथी क्रिश्ण नो, असाधारन लिंग जे छे, जे ए आबधा छे, अचा रिग्वेत नी अंदर जीए, रिक्समहेतानी अंदर कहचे तावा वस्तुनी उष्मसी गमध्याई यत्रगावो भूरी श्रंगा अया सहा अने यत्रगावो भूरी श्रंगा अया सहा अने तावां वास्तुनी उष्मसी गमध्याई आ अने विष्णोह करवाणी पश्यता यतो प्रतानी पसपशे इंद्रस्य युज्य सखा तद विष्णोहों परमंपदं सदापश्यंति सूरय हा आवधा वचनमापण कृष्णनी जे लीलाओ जे चे तमध्य यत्रगाव भूरी इश्ट्रंगा गमत अया सहा आवधा जे रुक्समहिता, रुग्वेद, यजुर्वेद, तैतुरीय समहिता, रुक्समहिता आवधाई मापण कृष्णनी जे व्रजलीलाजे चे यत्रगाव भूरी इश्ट्रंगा इत्यादी माई व्रजलीलाणों निरूपण त्यां करेलो चे त्यां पण हिया ए परब प्रयप्रम्म क् रिष्णनगावर्णन कृष्णन त्यां वरणन मा immense वेद मापन प्राप्ट थाये चे उपनिशद इटले के वेध-便ान्त बनने वेध म मह जावे कि कृष्ण नी, कृष्ण नो जे स्वरूप लक्षन छे अना साधारन लिंग शून छे आ ध्यान में राखो हवे कोई ने प्रश्ण सारस्वत कल्प में जनमेला क्रश्ण तमे को लिमा समझना पड़ी अच्छा जया सारस्वत कल्प त्यात्या कृष्ण नहीं यह विव्याप्ति करी शकाए यह वो लॉजिक दोड़ा भी शकाए परिती फरिती समझाओ समझों अम्हें अलोजिक नो नियम चाहां इतले जाए एक सेकेंड वेर एक्स इंप्लाइस वाइ अजोई शको चोंग सूल अखो चोई है हाह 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 मोटकरो एक सेकेंड आ एक्स जेचे सारस्वत कल त्यां क्रिश्चन है कि आई एक लॉजिक था हूँ अन्यां वह क्यावाई है अन्यां वी जो चे व्यतिरेग व्यतिरेग लॉजिक मां श्यू हूँ है नॉट एक्स नॉट वाई इतले नॉट एक्स इतले नॉट सारस्वत कल नॉट सारस्वत कल देन नॉट क्रिश्चन आउ तम्हें मानी शको खराई आवू आ लॉजिक वापरी शकाए बस याच करें तो असा धरन धर्म नथी अचावें जो असाधर धर्मं के वह य को और असाधरन धर्म न थी नॉट असाधरन धर्म आज़े गुजराती माँ लखिन अच्छ तो तमें यू अल गेट इट वट आम ट्राइंग तो अधर्म दो आज अधर्म न थी नियुक्रिश्ण अधर्म आज़े आज एक रिश्ण माज हो एक अधर्म यह चे पूर्ण माप्रजी डेफिनिशन पर जाओ पूर्ण एक मिनेटशी डिसेश्ट लाइग पूर्ण पच्छीशु कई माप्रोजी अखंड है अनने पच्छीशु कई उब भूतल पर प्राकट ते बूतल प्राकट ते राइट जगद उत्ता रहा थे जगद उत्ता रहा थे पीज़ोशु कई अधी स्वगत संदर्य प्राकट करवा माटेशाइट स्वगत संदर्य प्राकट्यार्थ तब है आणनंद और अखंद आंद已 बगासों हो इंग्लिस व condition दो कोट श्वग अधाया डीरोह, इसे ड़े अचार गनिया ना राइट इतो ने चौत आपनी लएगे पूर ने लएगे आपने symptoms पीनाई राइट इन्पाइट ले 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 आपने हैं राइट अबै आचार जेशे आभाइट जो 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 हाँ आएक सिक्वाल्स टू थी प्लस फोर फराबर हाय आगोजिक प्रोड आओ फरी ती ऐहां एक सेकेड आसू थायू ओके X इक्वल्स टु सारस्वत रिमूव करेडो अवे जो अन्वाय जियाँ X छे त्याँ Y यही शको होगे X इक्वल्स टु आ चारेवनू Mishran 4-वनू समुझ चारेवनू आप अछिश्ण परद श्रीघ्य निंक्र शाहुआ है की आपिसां या मन दो पुर्नत्त अखंडत्त जगत्माप्राकत्यत्व ने संदर या प्राकत्यार से नीच्छा हो आत्यात्या प्रॉब्लेंच एक सेकेंग अवे जो इतिरेक पराबर छे अवेतिरेक काड़ी तो आचारे उन्हों होए तो कुरुष्ण नथी वाचाची किन ए हाँ for example जहगत माच परकतना थता हुए ने खाली गौलोक माच रहता हुए तो नीचे परकततना थाए अवतार ना धान करे तो यहां पूनत्व छे निरवदी सचिदानन्दत्व छे जगतमा जगदो धारार्थत्व छे अनने स्वगत सउंदरिय प्राकट्यार्थ इच्छा छे त्यां कृष्ट्न छे करेक्ट अने जा अगुण नथी त्या कृष्ट्न नथी एटला साधन दर्म थायो के नहीं हा चार थायो नथी आ भीजा कोई मा नथी जो भीजा कोई मा होथ तो व्यतिरेक सिद्ध न थाथ थाली अन्नवयत सिद्ध थाथ समझ मारें सुम्सू का उच्छो जेर देख बीजी बीजी एक्जांकल सम्झेव पूरुस सूप तुमा कहें छे के श्रीश्चा लक्ष्मीश्चा पत्न्यों अहो रात्रे पार्श्वे नक्षत्राणी रूपम अमुम्मनिशाण इत्यादी तो ह्रीश्च ते लक्ष्मीश्च पत्न्यों री अने श्री अने श्री जेनी पत्नी छे ए श्रिवनी पत्नी छे ब्रह्मानी पत्नी छे री अने श्री जे नी पत्नी छे एवो जे धर्म छे असाधर और धर्म कोनों छे कोना पर एपलाई थाए मात्र नाराण ने समझ मायों तो त्यां जे देव नी नो वर्णन थाई रहें चे हिरी आने श्री जेनी पत्नी जे कि शीव परक नहीं लेई शेकाई कैंके शीव नो ये असाधरन दर्म न थी असाधरन दर्म इटले यूनीक करेक्टरिस्टिक्स कोई वस्तु नी ए अहिया कहवान वर्थ चे जारे शास्त्रों में कहें के हृष्च ते लक्ष्मी चे पत्नियों तो हृष्च अने श्री जेनी पत्नी चे तो शीव तो नहीं होए कानके शीव नो ये असाधरन धर्म न थी यूनीक क्यारक्टरिस्टिक्स न थी तो कदाक ब्रह्मा आश्य है तो ब्रह्मा पढ़न थी एक सेकंड ना एक सेकंड ना तो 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 असाधरन धर्मना प्रमाणे कोण विवक्षित चे कईो देव विवक्षित चे रीष्च ते लक्ष्मिष्च पत्नियों पूरुष सूक्त नी अंदर कोई क्यां प्रुष सूक्त चे शीव परकरेष्च ख रीष्च ते लक्ष्मिष्च पत्नियों के उजय RH elector waterfall के रीष्च तो इसी पत्न चे रीष्च तो नाराएंड मेंच समझ मां आई कि नहीं पाद तो जे गुण धर्म मात गुण धर्म ये जो वस्तुमा रहता होए तो ए वस्तुनो ए गुण धर्म जेछे असाधारन गुण धर्म मात्र एमाद प्रतिष्ठित रहे वीजा कोईमाँ जाए नी ये धर्मों ये विरीते क्रिष्ण माँ जे धर्मों प्रतिष्ठित छे क्रिष्ण ना जे माने धर्मों प्रतिष्ठित छे उना के वाई पांड क्रिष्ण जे छे एमना आसाधरन दर्मों कया असाधरन लिंग काई तो ए जे छे इने वरणन करवा माट्या चार अब आंसर था यो question फिला बहन पुछता था ने सारस्वत कल्प माँ तो सारस्वत कल्प माँ जो सारस्वत कल्प माँ जियां सारस्वत कल्प छे त्यां कृष्ण ने वकिटेगे तो पची आजे अत्यार तम्हें सेवा करो चे त्यां कृष्ण सिद्धत नहीं थाये शलिए कि ए टॲिए टोंत म्ोच्छ याृटा यूंट ठंग डिए मैं वेण दूस अम्हुत Sounds थे? अधर कि टृड़ नमुझ्त फिले पूर्ण पूर्ण सुन आ पूनत समय मायां नै? आ लोजिकEZ मैं चेए अ व्यदियी तर्क्ने यू सकरी न अन्याइन अन्याव्यति रहेख छे जो हम कहीं दो खाली क्ल्यारीपाइ करेड़ा याए प्रमायश कोई ने स्क्रीनशोट लेवा तो लही लोगा हम आदूनाथी हम दोने जी नहीं दो दो हम दो दो हम दो भी खाली हम आभी हम आभी क्रिष्ण नी जे एक्जिस्टन्स चे एक क्रिष्ण जे चे काला तीत चे काल थिते बाइंड नहीं था ही शके काल विशेष्ण मा प्रक थेच्टन्स बोल्ड़र प्रक थे शेक्टे पंठ बाइंड नहीं थेच्टन्स चे तो मैंने बांधी नशे को काल की एए यह क्या वना इश्टन्स चे एक दो भूग होई थाइपन होई को ताल वीशेश मा प्रकट थाएचे खराट कुछी हम अगल वीशेश माज रहेचे यह जारत हमने बांधी दो त्या प्रोब्ले मा भी रहेचे कंके त्या महाप्रुभुजी कह से कि मी नी वो तो भूद रहेचे क्रिष्ण जेछे ए आपने जोई लिदो एमनो असाधारन लिंग ए असाधारन लिंग जेछे एना पर्थी शुनिष्चित थाये छे तो शी गुसाई जी एने समप करे छे कि मंत्रोपासन वहिदिकी तांत्री की दिक्षा अर्चना दिविदिविर्व यहाँ अस्प्रुष्टो रमते निजे भक्तेशु समेस्तु सर्वस्वम आ प्रमाणे शी क्रिष्चन नी जे पुरुषोत्तम ता जे छे यहां सिर्ध थाये छे क्याम के शी क्रिष्चन जे छे ए कोई साधन थी बंधाता नती साधन थी प्राप्त थाई शके चे जो इमने प्राप्त थवू होए तो पण तमें एमने कोई के एक साधन विशेश मा बाणधी दो कि नहीं नहीं मन्तरो पासना थी क्रिष्चन प्राप्त थाशे तो नहीं बंधाए पण यहने बंधावए तो पण साथना अभी मान थी जो तमें कृष्णने प्राप्त करवा जशो तो पुर्षत्तम बन्धा शे नई क्रिष्ण पुर्षोत्तम चे ने पुर्षोत्तम कोई साधन थी बंधाता न थी हाँ एमने बंधावु होई तो बंधाई शके चे स्वेट छया पण तमें जो एमने लिमिट करो के नहीं निखाली वे वेर्धित प्राप्त थशे तो पुर्षोत्तम बंधाशे निए अस्पृष्टर है शे एवरिते तांत्र की दिक्षा अत्वा आर्चनादी विधी इत्यादी गाए बधा पुर्षोत्तम ने आ बधा थी प्राप्त था हुए तो डेफिनेटली प्राप्त थाई शक्या छे पण साधना भीमान थी जो तमें एम कहिऊं कि नी पुर्षोत्तम प्राप्त माने थवाज जो या बधा साधन में करे ला छे तो पुर्षोत्तम अस्पृष्ट रह शे त्या अन्शे कला आवेश आवादी अवतारच त्यां रह शे तो त्यां एल पूर्ण रसात्मक्ता एल क जे छे लोकवेदाती तो पूरुषोत्तम अहिंया अन्य श्रीकृष्ण नो एक अन्य पासो वयक्ति एकज छे पड़ अन्य पासो शे बेबे कृष्ण न थी यहां हिया डायग्राम मा एए मिसिंटर्पित न करिदेता क्या अ बेबे कृष्ण नो यहां वर्नां चे बेबे लोग वेद आती श्री कृष्ण ना के लोग वेद आती पूर्शोत्तम कोई एक स्वरूप अने पचे एक कोईक सर्वता भिन्न जे छे कोईक बीजो स्वरूप लोग वेद प्रथित पूर्शोत्तम एक भिन्नत स्वरूप एवने एकट स्वरूप पड़िमना बैपासा चे एक स्वरूप बैपासा चे लोक वेदा आतीत पुरुषोत्तम अने लोक वेद प्रथित पुरुषोत्तम जे पुरुषोत्तम नो वर्णन लोक अने वेद मां मड़े चे अने एवा पण गुणों चे के जे लोक अने वेद म मड़ता नथी ए ज्यारे पुर्षोत्तम जणावे त्यारे खबर पड़े बस आठुच केवान न अर्थे छे लोक वेदा तीत अने लोक वेद प्रथित आ पुर्षोत्तम एकज व्यक्ती छे समझ महाई के निवाच श्री कृष्ण तो एकज छे पड़े पासा छे आ रिते अहिया श्री कृष्ण नी पुर्षोत्तम रूपता मूल रूपता अने रसात्मक रूपता त्रईविध्य सिद्ध थाए छे मूल रूपता रसात्मक रूपता निरवधी सच्चिदानंद रूपता आ त्रण जे छे एक श्री कृष्ण न असाधारन लिंग छे लहियां लखी दाव मूल रूप रेक्या गयू काचिव हाँ वूल रूपता अबे आयल करूशों बदा रसात्मक रूपता पूर्ण प्रसात्मत्ता अवे आ थाई जो न जो आ बदा एड़ थाए छे जो बद्धाज समझाए छे ना 5 प्लस 6 अवे आ मूल रूप ता कही रीते आवियो तो पुर्षोत्तम जी एक मूल रूप निर्धार मूल रूप निर्णाए आ अवतारवादावली मा एक ग्रंथ छे पुर्षोत्तम जी मूल स्वरूप जे छे जेमा थी आ सर्वदेव ता सर्वष्ष्टी सर्वक्षर ब्रह्म इत्यादी सर्व ब्रह्मांड बदाई अनेवित ब्रह्मांडो नी उत्पत्ती अक्षर भ्रह्मने उत्पत्ति, अक्षर भ्रह्मती अनिक विद ब्रह्मांदनी उत्पत्ति उत्त्यादी जेुआजए कि तांत्री की दिख्ष आर्चना पूजा विधिविर्या स्क्रिष्टो रमते निज भक्तेशु एना थी पूनर असात्मक्ता पण हिया लई रहे ज़ुचु असाधरन लिंग थाया आप बदानों समुझ चे थाय त्यारे कृष्ट्न जेचे त्यां कहवा है आए समझ माथि टूँच कोंग तो्यों फोरे गड़ी कष़िये थायां थाया था पूरी क्यार आठकीट सबस्थित्थूसंप्टेेश्ट्यों चे राइड थाया आएड, वाक्तिव्या अचा लग्विक्वाग्विक्त जिसन तुण reflect the new पूर्ण आनन प्राकत टिया माते जै प्रकत हता हो अने कृष्णी किया तो या लोक वेदा आती तो लोक वेद प्रथिते वा बे आमना पाश्छे खे उना पछी ने कृष्णी तो नारायन जे छे एमा मूल रूप नथी तो आवे अपने नारायन तो नारायन मा आ लोजिक पच्छी थी तमने आपने लखी शे लोजिक पड़ नारायन ना अपने थोड़ा वचन जोए कि नारायन वर्णन क्या आवे छे तो पुरुषोहवई नारायन प्रथंत्वा शास्त्रमा कहे छे पुरुषोहवई नारायन पुरुषोहवई नारायन इटले पुरुष शब्द थी नारायन वाच प्रुशोद्तम शब्द कोना वाची छे यस्नाक्षरमती तो हम जो वह पुरुशोद्तम शब्द भगवाने वापर हो क्या जो है पुरुशोद्तम जिए उत्तम पुरुष होए ते कौन अहम अहम इटले कौँ पुरुष अवई नारायन अहिया पुरुष अवई नारायन नहीं हम पुरुष हावई नारायन तो यहां पुरुष शब्द छे यहां पुरुष ओत्तम शब्द नतिशास्त माँ तेथी यहां नारायन शब्द जे छे पुरुष वाची शब्द छे टले पुरुष सूक्त नो अपन जे देव जे छे नारायन छे पुरुष सूक्त माँ जे देव जे छे वर्णिय देव ज पुरुषम महांतम पुरुषोत्तम महांतम नहीं हो जो पुरुषम महांतम तो पुरुषम महांतम में कहे चे एटला ही या पुरुष सुक्त थी वर्णय जे देव जे चे ते नारायन चे तो ये पुरुष हवई नारायन आसी तो नारायन नहीं या पुरुषु सब्त थी केवागा तेवी रीतिय आहिं आ भागवत्मा जुओ पुरैव पुंसावधृत धराज्वरो आ क्या आवे छे? कोई ने याच्छे आवचन? याच्छे पुरैव पुंसावधृत धराज्वरो कनो वच्चन छे? याद छे कोई ने? तो त्यां रिक्वेस्ट करवा जाए छे का आप पधारो हवे असूर हनन माटे कैंड का हवे पृत्वी जे छे ए आरी ते दुख्यमा अवर दुखी थाई रही छे पृत्वी गायना स्वरूपने लईने पृत्वी देवी जे छे कंप्लेइन करवा गया ब्रह्मा जी पासे ने ब्रह्मा जी के भई ये तो अमारो बिजनेस न थी अमारा आवतुद न थी आतो नारायन नो बिजनेस चे करी अन्ने त्यां के नारायन जे छे हता नि तेथि पूरुष नी स्तुति पूरुष सूक्त थी करी नारायन एमने वच्छन आपियो के नी नी अमे नहीं एले अमे एटले के ट्यां शी कृष्ण जेचे प्रकट थशे तो त्या पने यहां पुम्सा वद्रत कईयो छे जो पुरुषो तम नथी कईयो पुम्सा एटले पुरुष पुम्सा हा एटले यहां पुरुष पुरुष शब्द पुरुष वाची शब्द जो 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 पुरुष वाची शब्द तो पुरुष्मा उत्तम एक एग नारा है ना पुरुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् नारायन पूरुष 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 नारायन नारायन अन्षिगना से? आण ना ना एनिवपर आउच होगे वह आउच है नारायन माटे पन शब्दों मळे छेवा यहंके नारायन नारायन असितन ब्रह्मनेशान नारायन परा मखा नारायन परा वेदा इत्यादी भागवत ना वितियसकन के तृतियसकन मा चे नारायन परावेदा इत्यादी वच्छन अने नारायन सुप्त नी अंदर पन मने नारायन नीजे सच्चिदानंद रूपता नो त्या वर्णन आवे चे तो त्या नारायन नो वर्णन पुम्साहा करिए छे चता पन निरवधी सचिदानन्द करिए अने भागवद पन केह छे नारायन विशे आज सेम तेथी करी नहीं या नारायन नी सचिदानन्द रूपता मा तो कोई प्रश्ण ना करी शक्ता है नारायन पन सचिदानन्द निर एकुट्प आक्पमआ विवेदाहमेतं,पुरुशममांधं,आधित्य वरण,तमसस्परस्ता रात, तमसस्टुप्ला रे। अने गरक्दर्ण नाराय मा थाटी प्राकटे चेपके प्राकटे उन्टर्ण नाराय प्रकट करवानी रिस्पोंसिबिलिटी एन एड्मिनिस्ट्रेशन नारायन उपरावे इटले सो काम है याथ सो काम है याथ एको हम बहु स्याम प्रजाए एई इच्छा जारे थाई कृष्ण ने त्यारे एई इच्छा ने एग्जीक्यूट करवा माटे तो ए नारायन जेशे एपन निरवधी सच्ची दानन देशे स्वरूपपूर्द नई तो नई गणिये तो पची नारायन उपनिशद नो त्याँ बाद हावे छे किन्तु मूल रूपता नथी नारायन मूल रूपतो श्री क्रिष्ण चे समय मायो किन्के नारायन ने आज्या करवानू कोणे कहिं स्रिष्टी बनावनू स्री क्रिष्ण तो त्याँ एको हवी नारायन आसी नब्रह्मानेशान अने वेदाहमेतं पूरुषम महानतं आदित्यवर्णं इत्यादिवचन अने अहम पूरुषोत्तम यस्मा अक्षर मती तो हम अक्षराद अपिचोत्तम आबधा वचनों नो जहरे एक वाक्यता करिये तो त्याँ ये प्राप्त थाए छे नारायन जे छे ए मूल रूप न थी किन्तु निरवदी सच्चिदानन तो छे जे infinite सच्चिदानन्द रूपता नारायन मा पण रहे छे अंश कला न थी नारायन मात्र मूल रूपता मा डिफ्रेंस छे मूल रूप न थी नारायन नारायन ना पण मूल छे श्री कृष्ण समझ माइगे अच्छा नारायण किटला ड्यूटीज छे नारायण नीचे ड्यूटी के जे माने समस्टी अंतरियामी छे ए समस्टी अंतरियामी रूप थाईने यहां आत्मनी तिष्ठन यहां आत्मानम अंतरो यमियती एटले के बधाना आत्मानी अंदर रहिने बधाना आत्मानू नियमन करवानू काम बधा जडवस्तु माझे आ समस्टी अंतरियामी रूपत्वे न अंदर प्रतिष्ठित थाईने या चंदरमसी तिष्ठन या आधित्य तिष्ठन आ बधा आधित्यनी अंदर बिराजमान थाईने जे आधित्यनो नियमन करे छे छेले के दरेक स्रिष्त्यात्मक वस्तुनि अंदर रहीं है बधानू नियमन करे चे अंदरुइने य वी समस्टीरूप अंतरियामी से नारायन से य‍द काम चे आयुसमयत्यदा बीजो काम नारायन नू ब्रह्मांड मुर्ती छे एमा थी ब्रह्मांड उत्पत्ति करवानू काम नारायन नू चेकर नारायन माती पुरुषो जाये ते नारायन माती ब्रह्मा जाये ते नारायनाद रुद्रो जाये ते नारायनाद ब्रह्मा जाये ते बद्धानी उत्पत्ति नारायन माती छे ब्रह्मांड नू उत्पत्ति नारायन माती छे अने ब्रह्मांड वर्ति छे देव जे छे ब्रह्मांड ब्रह्मा इत्तिया थी बद् एटले वामन नुर सिम्ध time-is, इत्याधिdefined अन्ष कला आदी अवतार एबध्धा नारायेन माती उत्पन अथाये चे सर्वनान अवतार निधानम आबधा नारायन मा थी उत्पन्न थाय चे एतले बीजो काम नारायन नो शुँँ जगत नुँपरिपालन करवे असर्वनन करवे धर्मसम स्थापन करवे आबधा आबदू काम नारायन पर आवे चे administration नो भार तरीजो काम ब्रह्मांड जे चे उत्पन्न करू स्थित करू लए करू आ बधानु एड्मिनिस्टेशन पन काम नारायंड परावे चे अन्ने अंदर रैने बधानु नियमन करू यहा अत्ननी तिष्ठन आपन काम नारायंड नुछे क्या लावियो नारायन नु काम केटलू छे नारायन माती बदा नाना विधन श कला अगुणा अवतार प्रकेट थाये छे पन देवल बई आ बदम आजे छे नारायन नु जनेम कई क्या बदी पति आमा थी तो इस सामर्थ कोल निरवधी सच्चिनानन्त छे एपन तो सामर्थ से तो इम्नु अट गणा शे नारायन पन एक अवर रूप छे कृष्ण नोज एक अन्यस्वरूप छे विश्ननों नारायने कन अन्यस्वरूप जए मात्स डिफरंस ये लीलाद्वईत्ना प्रमान एच्चिक्र द्वाइत्ना प्रमानि अच्छिक्र क्रोंक अच्छ भैंपर अन्हें प्रुण प्ष्ट्राधन के वाई वह यू करूंँए अई विष्णु इस डिफरंट्छ वि तर्कट थाए ची गुणावतार भुश्ट एरिटे एक विश्णे गुणावटार विश्णु जुदा चे गुणावतार विश्णु तो नारायन आंपन अन्ष चे तो नारायन जुदा चाहिए.. नारयन के बात करी अचेश साई नारयन के बासे ने आखो एड्मिनीस्ट्रेशन नू काम छे शुष्टी उत्पन्न करवानों एद्मिनीस्ट्रेशन नू काम नारयन चे नारयन करें श्री कृष्ण बड़ा मां थी अडगा रहे चे श्री कृष्ण जेछे एटो यहांना लीला जे भक्तों सासे यहांनों रमणाज करेचे यहां यहांने कोई आटला एड़्मिनिस्टेशन नो भार नतिल लिता श्री कृष्ण एक्जीक्यूशन काम कोन करे नारायन एटले भार कोने आपयो छे आ बधा नारायन श्री कृष्ण तो अस प्रिष्टोर मते निजे भकतेशु समेस्तु सर्वस्व नर्नारायन अलग हाँ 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 नर्नारायन नर्नारायन अलग हाँ थर्ड थर्ड लेयर माँ है अजिसे ना केटेगरी से ने गुणा अवतार प्राम्मा विष्ण अशेकला अवेषादिय अवतार, तेमाना एक नर्नारायन. नर्नारायन नती हो, नर्नारायन नती हो, तो अज़े पद्मनाभम नो मंधिर्षि अमा अप्डेश्चा ही नारायन के वास चाहिए? येस, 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 absolutely येस. वेंकटाद्री नी अंदर, शीरंगम नी अंदर जे चे ए बद्धा स्वरूप शीरोध समुद्र शेश शाई नारायना स्वरूप गुणा अवतार न थिया, विष्णू, ब्रह्मा विष्णू गुणा अवतार न थिये. पद्मनाब स्वामी, वेंकटाद्री, शीरंगम, आवधामा, जे स्वरूप स्थित चे ते नारायना स्वरूप चे. जैसे कि श्वर ये नारायन ने, जिसे अक्षर के समकक्ष रखेंगे या क्या मानेंगे? नारायन से अक्षर ब्रह्मा प्रकट होता है, देखो यहाँ पर, नारायना ब्रह्मा जाये थे, नारायन रुद्रो जाये थे, नारायन अक्षर ब्रह्मा, अक्षर ब्रह्मा पर नारायन से प्रकट होता है, अक्षर ब्रह्मा भी, ये देखो यहाँ पर, तो अक्षर की कोटी नहीं है ये नारायन, नारायण से आतित के नाराफ्ण भी cactus ignoring your तीसरी कोटी माननी पड़ेगी मतलब कि जैसे अक्छर पुर्शत्म वर उनके बीच की भी एक कोटी माननी पड़ेगी कि अर्थक्रें थुवर्णरर्ट मांतो यह कि अपर्व्र म्मा ब्रह्मन नहीं अक्सार ब्रह्म उत्पन थाइसे अन्य यह माती आब दोगी है आपन अवे ने ने विवेचन करी रहे हुआ यह वदर इप मा जई रहे है अपने नारायन क्या थिया अपना तो कहीं में आखा रेफरेंसिस तो आप्या मेरा नारायन ना तो इसकी मतलब नारायन जो है उनकी सच्चिदाननदात्मक्ता का स्टेटरस क्या रहेगा क्योंकि जैसे अक्षर पुर्शोत्तम के लिए तो क्या बात आ रहे है कि अब आसनिकता का स्चिदाननन्दा आत्मक्ता का स्टेटरस नारायन का क्या मानें की सचिदाननन तो क्या मानें जैसे अभिष्षिन्न तया कौंसा पक्ष अभिषिन्न ने तो कोण सा प्रिषिन्न ट आइस ओंत आप्रिषिन्न मैं आप या फिचिदान дав cou Bowl जानिग influen्टान संदर्ब में वहां कहिए सर्वनेड़ा में कि वह जो पुर्शोत्तम और अक्षर हैं उनके बीच में कोई ऐसा नहीं है मतलब दोनों सच्चिदानंदी हैं जजे ने भी इसपष्ट किया है कि सच्चिदानंदात मकम नहीं है वो सच्चिदानंदी है मूल में अक्षर विजे सच्चिदानंदा कम प्रत्य है वो अक्षर के लिए यूज किया गया है और जो नारायन है उसके लिए नारायन ओपनिशत का और भागवत का वितियसकंद का सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि अगर नारायन की कोटी ही नहीं गिनते हैं तो नारायन उपनिशत व्यर्थ सिद्ध हो गया उसका व्याकोप व्याकोप हो गया और जो महा प्रब्रुजी रिष्य भागवत की व्याक्या कर रहे हैं सेकंड स्कंद में वह महाप्रुजी के वच्चन भी मिथ्या हो भे आया ना समझ में तो यह ऐसा नहीं है कि एक स्टेटमेंट लिया और सब कुछ समझ गये ऐसा नहीं होता है शास्त्र का इंटरप्रेटेशन में शास्त्र का इंटरप्रेटेशन सर्व प्रमायन से जो consistent मीनिंग निकलता है एक सबकुछ ऐसा नहीं होता है कि मैं वह बहन का आंसर दे रहा हूं कि एक पूछ रहे हैं कि सर्वनिनमा तो लख्यू नथी नारायन तो पच्छी आवा तो क्या थी लईया हो चो एक सर्वनिनमा प्रमान वापरी ने बदू न समझी शेकाए भागवत ने पंड कंसिस्टेंट कर ने पाई वां कण दों पड़वा पड़शे अन गीता ने पंड कांसिस्टेंट कर भी पड़शेक वाकेता है कि वागय वक्य tutorial समझिका प्वूपू ब्राधा सतस चला हैलो समहों कि sach तो हम अस्तों नाव। घ्याहे हैं, तो हम अपने खाने को 13 के पूरुश्य शुक्त मां न पार्ट केम करने सैंगा, इनाव। उत्कृष्ट नी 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 उत्कृष्ट जगदीश भाई typically ऑक्षोर ब्रंह मजोग से वो सच्चिदानंद कम प्रक्तिप से डेफिनेटली निरवधी सच्चिदानंद रूपता है पर इच्चदानंद रूपता भी है तो निरवधी सच्चिद है पर इच्चदानंद गिनना पड़ेगा और कारण के परस्पेक्टिव से निरवधी सचिदानंद है पर जब कार्यानवित होता है अक्षर ब्रह्म तब निरवधी सचिदानंद कहा रहता है तो लीला दूइट के पर्स्पेक्टिव से मनना पड़ेगा कि हाँ इशद आनंद है स्वरूप बूठ से मनना पड़ेगा कि नहीं निरवदी है कोई प्रॉब्लम नहीं है